गुट मॉर्निंग स्टुडेंट्स मेरा नाम स्टेफी मास है मैं गौर्मेंट सीनर स्केनर स्कूल अत्वाल विखे पढ़ा रहे हैं साथा आशता टॉपिक है क्लास 12 दा यूनेट 2 दा सेशन 1 और 2 असी दोनों कवर करांगे देविच Fundamentals of Procurement Policies and Guidelines सबतो पहला साथा सेशन आँदा है सेशन 1 जे देविच चसी पढ़ांगे की प्रोक्रियूर्मेंट की होंदा है प्रोक्रियूर्मेंट दा मतलब होंदा है बेसिकली सिंपल शब्दा देविच चसी दसी है तब Procurement मतलब है कोई भी चीज ले आना कोई भी चीज खासिल करना ठीक है असी बहुत सारी कंपनियां देविच जाने है जिना विच कोई न कोई दिपार्टमेंट होंदा है हार एक दिपार्टमेंट देविच हार एक दिपार्टमेंट देखोल procurement department जड़ा है वो हो वेगा ही हो वेगा हुन procurement department दा मतलब की है कि की काम करता है ठीक है इसना main process की है असी इस सारी चीज एदे विच देखांगे हुन में एक simple word दे विच simple example लेके तो उन्हें पहला समझा रही है कि जी मैं ऐसी amra दें कि vallahi a पागाल करने है कि हर इक की कर दे विच आपा नॉर्मली कर दी example ले रहे है कर दे विच कोई ना कोई person होन और जो कुई विचीज बिच कोई shopping करनी होभी के पैसे दे मामशन principle के आप इससी विचीज दे विच हर इक दे कर दे विच एक ना एक मेंबर इताद होंदा है ठीक है फॉर एकसांपल साथे करदे विच ओवियसली मैं है जदे विच मैं बार्गनिंग भी कर दी है मतलब जिसानों कोई ये ओही जी ओही बन्दा काम कर सकता है जिसनों कोई न कोई knowledge होई हुन साथे करदे विच जड़े मेरे कर दी है वो थोड़ा बार जाके थोड़ा मतलब जान दी है लेकिन मैं हर एक काम जड़ा है वो कर दी है ओदे नाल मेंनों पूरी knowledge मिल दी है ठीक है जे दे नाल मेंनों पता है कि ये जिज इत्तों वधिया मिल जाएगी इत्ते इने रिर्टी मिल जाएगी ठीक है असी कोई ना कोई example लें दे हाँ हुन चलो असी example ले रहे सीगे हुन मान लो असी किसे और चीज दी किसे दे कार दी example ले लिए जा और किसे चीज दी example ले लिए कि एक person ने वो glass ता set लेके आ रहा है ठीक है जा उदा कोई cousin लेके आ रहे है जा उदी कोई friend लेके आ रही है ता ओ लेके आ रही है 300 पैदा ठीक है उन ओ जड़ा तो friend है उनों पुछदा आए के तू किन्ने दले आ अंदा भी में ता 500 दले आ ठीक है ते जड़ा दूसरा person है ओ कि कवेगा तो कवेगा same price जड़ा तू 500 दा लेके आया same glass दा set उमें 300 पैदा लेके आया क्यों? क्योंकि जड़ा पहले वाला person है वो direct ग्या shop थे उन्हें सिरफ इन्ना क्या होना जी आ मिन्नू set दे दो 500 किन्ने दा है उन्हें कोई bargaining ने की ती कोई कुछ नहीं दस्या उन्हें बंदे ने क्या जी 500 दा है तो उन्हें चुप करके उन्हें 500 पैफडा देता तो यो set लेके आगे ग्लास दा ठीक है? जिद्धा के नॉर्मली एक काम जड़े हुन्दे बंदे कर दे ठीक है? जैसी ये उद्धा गल करी है जिद्धा करें जड़ी कर दे जल्दी जल्दी दे वीत कोई उन्हें करना नीजीं दे कई जान्द से बंदे का किए ये बार्गनिंग कर्ला दे बट कई हुन्दे नहीं ने क्या दता जी उन्हें दापा सेटले ले ये थीक है ता उन्हें उन्हों क्या नई जी बजार देवेच बाकी जगाद है दिन सोर पैदा मिल रहा तुसी मनों पांसोर पैदा दे रहे हो ठीक है ता अगला दुकान दार भी जी समझ आदा है कि इस बंदे नो नौलेज है ता उसनों उन्हें पैसे दी उचीज लगा दिनदा है ठी यह ता शी साधी सिंपल जही एक एक जामपल जो असी अपने काद्दे विच लगा ठीक है तो यह दा मतलब की है कि उस बंदे नो नौलेज सी ठीक है कि तो लिया किने दा लिया कि दा दी चीज सी उदी पहचान करनी ठीक है इद्धे ही साधे क्लोग प्रक्रूट्मेंट है प्रक्रूट्मेंट वल्लब असी हार एक कंपनी दे अंडर कोई ना कोई डिपार्टमेंट हों दे या बहुत सारे डिपार्टमेंट हों दे उन्हां डिपार्टमेंट दे अंडर एक प्रक्रूट्मेंट होंदा है ठीक है जड़ा बेसिकली की करदा है कि कोई भी चीज उस पर्पोस प्रकुटमेंट इस मोस्ट कॉमनली असोसिएटेट विद बिसनस बिसनस बिकास कम्पनीज नीट तो स्वायलिट सर्विसेस और परचेस गूद्स यूजली और रलाटिवरी लाज स्केल ठीक है असी डेफिनिशन तो ही समझ रहे हैं कि जड़ी मेन कंसेप्ट है दी फर्स्ट लाइन देख लो प्रकुटमेंट इस दा एक्ट अप्टेनिंग गुड्स और सर्विसेस मींस असी कोई भी चीज लैंड देन दा काम करना खरीदारी दा काम करना यह जड़ा काम है एक का चीजा करदा तरह बादा है प्रक्रुटमेंट देविच कोई भी चीज यह कंपनी कोई बीच शीज हो सकतिया लाइक फौर आप शायमपल लैलिए đến दूम स्कूल देख लिए कि बहूद इस स्कूल देबबलाव कि निया छीज जावर से खरीदा देहां वहीड़ा काम सकता है जीज जोफी ना需要 फिर्फ नौलेज हो लिन कि एंई जैज उस जगह ते इनने मेलरी है पर यह लाग में मिल जने ही परशन काम कर सकता है जीजे लो इस ती परम प्रम प्रम को कहुंड जावर सकता है कि पहले कि company ने अंदर सी कोई भी चीज खरीद देया असी उस दी क्वालिटी देख देया थिक है साड़ा में पर्पस से हुनदा है कि क्वालिटी उस चीज दी भधया होए वर कॉस्ट उस दी काट भवी ठीक है साड़ा टाइम भी बच जावे ठीक है इस सारीया चीज जड़िया होन कोंट्रेक्टर से में प्रकामर्ट क्यूंद है थो जरूरत है डौन होंद तो पहला थैए तो आण ने पता होना चाहिए है तो आड़ी जरूरत की है ठीक है फिर असी उस चीज दा सप्लायर लाब देया के वेंडर सेलेक्शन कर देया के भी यह चीज उत्थों वद्या मिलेगी ठीक है पट्चेस करने फिर असी जदो सानों पता है कि ओ बंदा वद्या चीज दिन्दा है ठीक है सब तो इंपोर्ट सबारव सेफिपे उसक्राइब कुम्त में धूजटाय गके अपने भाल को वेंडर सुन थे इंद्धियंड कर देया उनादी लिस्ट बनादेया उना लिंक बनादएं फिर असी उना नू आपनी लिस्ट पेज़ देया कि असी सानों सी अपने आर्डर बान देया कि सानों आ प्रेंडर देनाल भी ठीक है क्योंकि जदो असी उना को लोगी चीज लगांगे ता उसाननों वधिया चीज दाओगे तो अब्यस्ली असाड एक प्रोसा बन जांदा है असी नेक्स टाइम भी उना को लोही लगांगे ठीक है फिर उसी उदी गुट्स रिशिप्ट करांगे देन ओदे इन्वाइस वेरिफ्केशन करांगे जदो असी सारा काम करके असी लास्ट विच ओधी प्रोसेस करांगे फिर असी दमांगे जड़ा साथ चीज ना को लो लमांगे ठीक है उन्पर क्यूट्मेंट ते विच साड़े को लो जड़ी बेसिकली अब्जेक्टिव्स यह हुंदया कि साध्य कुलो जेड़ी बीचीज नसी लानी है ओधी कोस्ट जड़ी है ओग काट होवे ठीक है काट पैसे आदी होवे पर क्वालिटी वदिया होवे गुड क्वालिटी दी होवे ठीक है इस हर जगा ही चल दा चाहे तुसी कोई सूट लान में चला जाओ जा थे जगे स्थे हैं इस टीक होने में चाहिक कि आनो बंदा कर दा कर रहा कि में तानो काल डिल्वरी करांगा मौ और परक रहे कि तुसी उस पर्सन ते ट्रस्च नहीं कर सकते तुसी एक काम कि से होड कौन्ट्राक्टर ना गल करूंगे बहुर सप्लायर ना गल करूंगे सतक से अधेव थेक्ट सेव भूए क्वालिटी वुदिया होवे तुसी एक काम अग्ये किसे हो नुदिन दे हो इस सारा दा सारा काम जीड़ा है काया याहर ओ यह प्रोकुर्योट्मेंट वाले कर दें ठीक है जित्ते असी प्रोक्र्योट्मेंट कर दें हां हूँ फॉर एक्जाम्पल साधे को लो कि policy and guidelines के विछ procurement ले विछ साधे को लो concept है कि असी काम कर दे किता हैं ठीक है सब तो पहला था असी अपनी category management करांगे असानु किस किस चीज़ती जुरूरत है demand analysis ठीक है ठीक है कि साधे मतलब for example लेकर चलिए कि साधे और की जैनलाईजेशन दे विछ केड़ी चीज़ती खतम हो गई है जब किस चीज़ती सानु जरूरत है किस चीज़ती सानु demand है मलो सानु printer दी demand है जा हून ते time ते देखो सारे स्कूला दे विछ lab बन रही हैं ठीक है लाब बन रहे हैं लाब दे विछ ओवियसली समान चाहिदा है ठीक है आपा computer lab दे गलकलन दे आ जापा IT lab दे गलकलन दे आ हून उस समान जड़ा है असी चांदे है कि quality वदिया होवे ठीक है company दा समान होवे पर rate होदा थोड़ा cut होवे क्योंकि असी चांदे है कि सानु cut rate दे वदिया quality मिले ते time ते मिले ठीक है उन ओ और और जिशन जड़ी है तब सबतों पहला असी अपनी डिमांड देखांगे किसी डिमांड नो अनलसिस करांगे फिर असी मार्केट अनलसिस करांगे जेदे विच असी ए देखांगे कि केड़ी केड़ी suppliers थे बैठे ने ठीक है मतलम यह वाली आजीजा सानु केड़ केड़ी चणाठी केड़ी तुमें मिल सकती है असी उना नाल फिर रिक्वेस्ट प्रपोजल पर चांगे जेड़ी पी कंपनी सानु वद्या क्वालेटी दे काटरेट दे प्रोडक्ट देवेगी ठीक है में सानु काटरेट दे लेब्डा माटिरियल देवेगी जब खुछ अपने बजट दे अकॉर्डिंगली ही उस चीज नो देखके अगे मार्कित देविच अप्रोच करांगी फिर सप्लायर स्लेक्शन होगी साथी सानु पता लग गया कि एस चीज जड़ी है प्लैनिंग साथी हो गया हूं साड़ा सोर्स दाथ हमें कि सानु पता लग गया है कि ए चीज अपने अटने दे मिल रही है यह अगे करते हैं पर चेज करक्या सी कॉन्ट्रैक्ट करके अपने सारे बैणिफिट्स लेक्शन आपने अगे कम खताब कर दें ठीक है एह साड़ी मेन पॉलिसी एंड गाइलेंस ऑफ प्रक्यूट्मेंट जेदे विच असी ए समझया है कि प्रक्यूट्मेंट दा कम की है कि असी कट तो कट पैसी खर्चने ने ठीक है वदिया क्वालिटी दा समान लेना है ति सानू टाइम ते डिल्वरी ओधी होनी जड़ी है हो जादा है चाही मुझा यह मुझा तो विआ है की थी ने सानू वधिय थूत 但 ही कि ऑ र scholar चल रहां है ठीक है जी ओ कट्या समान दे रहा है ताइम दिल्वरी नहीं करहा है जी खतलए में जिचेंच करेंगे यह काम हुंदा है procurement यह काम करना है पिर अगे दे जुरूरादे accordingly उस supplier नाल उस contractor नाल गाल करदा है request proposal पेज़दा है देन साधे को लो चीजा मगवा की दिन दा है दिस इस नोन आज आज प्रोक्ट्यूट्मेंट जेदे विस साधे को लो गूट्स अन सर्विसिस दी असी सेस अन परचेशिंग दा काम कर देया नेक्स साधे टापिक आन दा है सेशन टू दा बीप्यो सेशन टू दे विच असी जानांगे कि बीप्यो की हुंदा है वट इस अ बीप्यो बीप्यो दा फुल फॉर्म बेसिकली है बिसनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग नाम तो ही क्लियर है कि असी आउटसोर्स काम करना है मतलब असी एक कंट्री असी कोई एक्सांपल है कि जड़ा कम कोई कंपनी खुद नहीं करना चांदी जा जिस कंपनी नों लगदा है कि ये प्रोसेस ये काम जड़ा हैगा कोई स्पेशल बंदाई कर सकता है तो वो आपना काम वदा आंदी वजाए आपना काम वो दूसरी कंपनी वाले नों दे दिलता है आउटसोर्सिंग ना मतलब आप काम नी करना दूसरी नों काम अग्गे फॉरवर्ड कर देना है ठीक है हुन बीपी ओ दे वेच साढ़े को लोग कंसेप्ट है रेफर्स टू दा प्रोसेस ओफ कॉंट्रेक्टिंग स्टेंडर्ड बिजनस फॉंक्शन्स तो भी हैंडल बाया पार्टी आउटसाइड आफ दा कंपनी ठीक है मतलब दाए है कि साढ़े को लोग एक कंट्री है और अपना कम इसे होर कंट्री दे थू कर वायगी तो बीपी ओसनों चूस कर दे ने है थीपे प्सक्रादों में संद्राइब क्या दोटैना के देज़ हैं नौर्मली जड़ा गुनर्वारफ्ट भूल ईच्डा हम आहा है कॉल सेंटर छूट ह। को पुम्च देने कि तुश्प करनी नहीं करनी है करनी तरह सेंटर सुन देने भाइय चुन्ति क्रम चुन्ति कमों कोई भी प्राबलम आंतिया तो उस्य करदे मैं करते कॉल्स का सेंटर जात2 पॉर्टी जिछटमपा संद में युद्ध उ selective चीज़े चने एक उन्देन बैक ओफिस टास्क फ्रंट ओफिस टास्क एक उन्देन फॉर्णर ओटसाइड ओट्सूर्सिंग ठीक है वन बीपियों दे विच साधे को लोगों जड़ी मोस्ली कम सी काम कर देने जा कस्तमर सर्विसेस प्रोवाइड कर देने अकाउंटिंग पेरोल दा काम कर कर देने human resources management काम कर देने जो भी से कर देने असी बैक ओफिस टास्क दीकल कर देशी ओदे विच हुंदा है पेरोल प्रसेस मतलब यह हुंदा है कि माल लो कोई कंपनी है ओदे विच हजार परसन है जहां लखा परसन हुंदे ने ओदे विचो सैलरी दा जिन्नाव योना दा देख काम हुंदा है ओगिसे होर कंपनी नो दे देने ठीक है क्योंकि नहीं तक कर देने ओपनी कंपनी देविच बंदे हायर करोगे ठीक है ओखारी कि सिस्टम हायर करोगे ओदेनार उना नो ज्यादा प्रब्लम आएगी ता बैटर है कि ओव इन्नी हैड़क लेंदे बजा किसे होर कंपनी नो काम दे देने कि पेरोल प्रसेस्ता काम करके दवो ठीक है बढ़िया बढ़िया कंपनी इस देविच लखा दी गिंती देविच लोग की काम कर दे हुंदे ने उस सारा अगी फर्दर दूसरी कंपनी नो काम दे देने ने वह हुंदा है बैक आपस टास्क मिनस असी आउट सोर्स काम करके गता है कि फ्रंट आफिस टास्क है विच सादे को लो किसी कम्पनी ना किसे लईना हुआ अपने काम ठीद के लेखा किसने कम्पनी ना कि सादि ब्हुन ना क्ला है कि से जिए दें करेदे了 तो इस तरह सर्वेश्व कर देने कि तरह कि दर लगी कंपनी रहा काम कि दर लगा ठीक है और चीज जड़ी है और अकॉर्डिंगली काम कर देने ठीक है ऐड़े को हो वीपी होश्थे वीपी ओसरी आहिरो हुच मत तरा फ़pine वीपी होतेश जो है और फ़े के वो प्रोस्ट रहे हो डू सेंग होगया ड॑मैंट स्कैनिंग acordo मानलोppe फोरन क्यों करते ही टीक कि अे कि बंदा उत्ते काम करते हैं तो इक डॉलर्णरिस आपने चिंच थे रूर काुप्षक्व की और प्रश कूंते है तो एक यूसे करते हैं चाहे्चा हुआइद deja ay嗯 अंध़ आउट्शोर्स करदें जो'RE नדי ऩाल की होंदा है कि उन्हां ते बर्डन जड़ा है क्योंकि कि जो अशी ळो फार्डा कर आंगेो ठ्रेंड कर आंगे तेना टाइम वर्ष कुछ क्ला थी धुक्त कर देल गांट और उन्हीं एपजновबाधें काम कर देने ठीक है हुँन एदे विच जदो जड़ा मेन चीज है वह है कि एदे विच ओ रिपेटिटिव टास्क जड़े है कि प्रोसेस रड़ा है और पीट मोड़ते चालदा सेम कम ही करना हुदा है ठीक है जड़े विच सिंपल रूल्स फॉलो करने हुदेने तो सट आफ सब्सक्राइब करना हुदा है ज्यादा काम नहीं हुदा है विच सिंपल उन्हाने इकता प्रोपर ट्रेनिंग दे देनी है तो उसे ट्रेनिंग नू रपीट करना है उसे ट्रेनिंग नू रपीट मोड़ते काम करी जाना है ठीक है लोकानो हायर करना आपना टाइम वेस्ट एपलए सेश्ना ओटेखिए स्लेक्राइए में आपने टीम दा साइज वदाणा जगताना है चिर्षी काम चाहिए इस सारा ना वी पियो करते ओप प्रोइफ परप्र प्रुइद्मेंड प्रेक्रीटमेट शिद्द में पहला है दिस्तिया के लैंदेन काम करना है ठीक है करके अपना डाटा जड़ा है वह नाल करके अग्गे फर्दर पेज सकते हैं क्लियर होन एदी नाली साधे को लो में कंसेप्ट दे विचे ही सिगा के साधी अडवांटेजिस क्यों दिया कि साधी कॉस्ट रिडक्शन हो जन दिया जोदो असी आपना काम आउट्सोर्स कंपनि आपना काम उसनों दे देंदा है और रेडक्शन हो जन दिया ठीक है अबेलेबिल्टी आफ एक्सपीरियंस प्रोफेशनल सानों मिल जन देने ठीक है कंपनी खुद चूज कर दिया ने कॉल सेंटर वाले जड़े उन देने और खुद चूज कर देने ठीक है जित्थे मैं प वोस्ट कॉमन कोश्चन होना है कि कंपनीज निंडिया केडिया होगी साड़े को बेसीकली मैं तो फिल्हाल दस देने कि लाइक वीप्रो कंपनी थे इनफोसिस जड़ी कंपनी है जेंटा कंपनी यह सार्यादीया बीपयो कंपनीज ने ठीक है जोड़ी डेटा सर्विशिस जिदेविछ साड़े को लो customer sports services हों दीने customer sports services दा काम यह होंदा है कि उदेविछ साड़े कोलो call services होनदी आने call centers हों दीने call centers वाले की कर देने 24-7 और ना दी duty होंदी है ठीक है उना ने की काम करना होंदा पर स CALLING करनी होंदी है ठीक है किसादा तानु जी आ प्रोड़क्ट कि ददा लगा तानु असाइड कि ददी लगी ठीक है ओधे रिगार्डिंग हो तो आनु कॉल कर देने अपना कम असी दूसरे कंपनी तो करा रहे हैं चाह असी इस चीज नो असी कहां देयां बीपियो ठीक है ओउ आउट्सोर्स का अपना कम कर देना आई होप कि तो आनु प्रक्यूट्मेंट दा ते बीपियो दा दोना दा मतलब समझ लाग गया होवेगा प्रक्यूट्मेंट दे विच असी लैंड देन दा काम कर देयां मेंज अपना सी वधिया बंद्य सिहार कर देयां जेडा की साधी कंपनी नो कॉलिटी वधिया दवे ठीक है समान वधिया दवे पैसे काट लगन ठीक है ते बीपियो देवाइस साधे को लाजन दा है यसी अपना काम ही आउट्सोर्स कर देने हैं ठीक है कि आजकार गौर्मेंट ने भी चीजह बहुत कीतिया हुई यानि कि गौर्मेंट खुद इस चीज़नों नहीं कर रही ह है ओ अगये फर्दर आउट्सोर्स कंपनींज नो अगये फर्दर बंदे रखवा कि तो ऊना दी थ्रो काम कर रही है जीनल उना अपना बर्डन जड़ा है खाट चांद है बाकि कंपनी ने अगये फर्दर आपना काम शुरू करतेता हुंद लेगा थिक्त तो एदेन आल पूरिए वीचे हैं 10 us the फीच फिए आपनेज आएटी काम कर दा है कर दा है के आउट कर दा मतलब हो किसे और व्य कली दे बंड है दिया यव किसी और परशन में डिया दह दा द है जिसनों जानदा है कि यह app development अकाम करता है ता उसना डारेक्ट ओदे accordingly ही गल करता है ठीक है फिर सानुए clear चीज हो जानदी है कि जड़ी भी BPO दा मतलब concept clear हो रहा है कि जड़ा भी कोई काम है असी किसे दूसरे person तो कराना है आपनी जगाते असी किसे दूसरी company तो करवा रहे ह है उसनों सी business process outsourcing केंदे है ठीक है सो साड़े इस topic ता मेरे ख्यालना तो unclear हो गया हो वेगा सारा कुछ सो थैंक यू सो मच आव गुट गुट डे थैंक यू